स्वामलेकुम दियर स्टूरेंट्स आज हम 10th Mathematics की Exercise 1.2 पंटे जारे हैं Solution of Quadratic Equation by Quadratic for 2.5 पंटे जारे हैं दो अप्टी परें 3 के पंटे जारें सॉल्व दोने के एक दोने पंटे परता हमने Quadrization Method और दूसरा हम पंटे परता हमने Quadratic for 2.5 पंटे जारे हम तो स्टार्ट करते हैं जिसमें दार मांदे रहें Mathematics S.S.C.2 S.S.C.2 की वहाए 10th को क्याते हैं 10th Class Chapter 1 Exercise 1.2 Lecture 1 Solution of Quadratic Equation by Quadratic Formula यह Quadratic Formula है X is equal to minus b plus minus under root b square minus b square minus 4ac over 2a over 2a यह Quadratic Formula है यह Quadratic Formula है इसको हमने प्रेवार को simplify करना का है इसको हमने ट्राइब करते हैं इसको हमने ट्राइब करते हैं इसको हमने तो क्या हमने ट्राइब करना है यह जो है यह क्याते हैं यह Quadratic Equation प्रफ्रिक्राइब पाइब देंगी AX2 प्रस BX2 प्रस C is equal to 0 और अपंडर्स्टूर है A0 नहीं है यहां इसपर बूतर है नमावाई थी आगी A0 बूतर है अब क्प्रेटिंग स्क्राइब असे स्को सॉल्ड पर एगे यह जो फार्णूल है, हम completing square method से स्कूर राइब करेंगे, तो ax square plus dx, completing square method पे क्या रखा, constant दूसी करफ तरह रहा रहता है, dx equal to minus c, यह constant दूसी करफ, दूसरा step पे रहता था, वही होता था, x square का यह coefficient है, यहाँ, x1 रहना चाहिए, यहाँ a आ रहा है, a को हम सकन करेंगे, तो a multiply हो अर्था, हारे टर्ब पे जबाइब करतेंगे, ax square divided by a, dx over a, minus c over a, यह cancel हो गया, x square plus d over a, into x, मैं इसको अनाथा इस दिये काता है, का वह गाएबल को, ताब कि यह इसका coefficient हो रहा है, यह coefficient x का, is equal to, minus c by a, अब next step क्या होगा इसके साथ, फिर हम दिए क्या दिए क्या होता है, x का जो coefficient है, उसको खाफ कर देंगे, x का coefficient क्या था, b by a, इसको खाफ करना है, आफ को मत्तब आन बैंटों से बढ़ना है, तो यह आज देगा, b over, b once the b, और 2 a, तो इसका whole square जो आफ को मत्तब आफ करते हिए, add करते हिए, यहां दिखेंगे, adding complete square करने के लिए, adding, b over, 2 a, whole square, on, both sides, तो अब यहां इसको लिखते हैं, इसको ऐसे लिखेंगे, x whole square, plus b over a into x, plus b over 2 a whole square, minus c over a, plus b over 2 a whole square, तो आफ करते हैं, आफ यह a square plus b square plus 2 a b, तो यह बन जाएगा, a plus, यह बन जाएगा, पुरा, b whole square, is equal to, minus c over a, plus b square, b square, दो रूल आफ, 4 a square, यह राफ मर्क के लिए छोड़ दिया मैंने राफ मर्क next अब x plus b over 2a whole square is equal to इन दो बैसे में दिया अब जब lcm लेगे a और a square में से a square आजेगा lcm और 7 4 आजेगा नुमर्स में से 4 आजेगा 4a square lcm आपेगे अब क्या करेंगे यह जो lcm था 4a square इसको उपर रखा और यह जो a इसको डिवाइड का गिया यह a a power से जड़ा जाएगा क्या रहा है तिका 4a 4a को c से multiply करतेंगे तो minus 4a square plus अब यह 4a square और यह 4a square 4a square आजेगा आजेगा और यह denominator में 4a है यह इसको पूरे कापुरा डिवाइड करतेगा वहाँ आजेगा तो यहां पर हमाने च्वास one by answer one को हमने b square से multiply कर दिया तो b square आजेगा अब arrangement करते है b square पहले plus वाई टर्म पहले minus वाई बाद में sign भी चैन कर रहा है यह इसी तरफ से arrangement कर रहा है minus 4ac over 4a square यह आपके बाद साथ x plus b over 2a whole square आजो में x की values आइड करनी है तो हम जोनों तरफ square रुके रहें x plus b over 2a whole square is equal to square d square minus 4ac over 4a square x plus यह स्केर स्केर रूट से कैंसल तो X प्लस B अगर 2 A आगया प्लस माइनस यह होल स्केर नहीं है जो रूट से कैंसल होता यह रूट के अंदर ही देगा B स्केर माइनस 4 AC ओगर 4 का रूट जो है तो 2 और A स्केर का रूट अगर अब यह स्केर रूट के लागया हमें X की वैजी निकार नीथी माइनस B ओवर 2 A यह प्लस B भाई 2 A उसका जागे माइनस B भाई 2 A प्लस माइनस R G और D स्केर B स्केर माइनस 4 AC ओवर 2 A दोनों का LCM जेलिया यह इसको इसको डिवाइड करेगा 1 आजेगा इसको मुल्टिप्लाइ करती हा तो माइनस B अब LCM उपर रखा इसको डिवाइड दिया अंसर दरो सेम है दिवाइड 1 अंसर आएगा 1 को इससे मुल्टिप्लाइ कि आते लिए आजेगा B स्केर माइनस 4ACM तो यह स्लूूशन से आप गया इस इक्वेशन का इस इक्वेशन का इस स्लूूशन आप गया इस इक्वेशन का तो यह को है इसको हम कहते है यह क्वेशन का यह क्वेशन से अब हम इसकी मदद से स्लूशन के हम वो को इसे मुलूऊ-देव गांटेशन के स्लूशन से देखहिए जैसे है क्वेशन नुबर 1 कि दीखहिए- आप दो को आप पिएएफ, तो इसको भी मैंने क्या हमता है, quadratic equation standard form में होनी चाहिए, quadratic formula आपने हमें एक quadratic equation standard form में चाहिए, तो क्या हमता standard form, x square वाईटर, minus x square, फिर x वाईटर विए plus 7x या, इस तरह आपके कहा जाएगा minus 7x, और plus 2 इसी तरह जाएगा, तो हमें ये plus 2 रुखाईगा, minus x square को पहलिक आदिया, 7x plus कदा है, ज़र आपके minus 7x हो क्या, और ये plus 2 इन दी रहा रहा है, इसी तरह जीरो, तरह एग्मेंट चेंज गाना जाएगा, अब ये standard form बनादी के लिए आपको बताया था, इसके x square का coefficient पॉलर्डे बना चेंगे, x square का coefficient जो है वो पॉलर्डे बना चेंगे, तो इसको हम नहीं से करेंगे, आप minus से multiply करतेंगे, multiply, minus 1 on both sides, ये माइन देगा, x square, plus samar x, minus 2 is equal to 3, तो इसमें आपको नहीं देए, इसमें आपको नहीं के quadratic formula, ये formula करेंगे, तो x square का coefficient होगा, इसे हम कहेंगे, a, a is equal to 1, x square का coefficient, 1, मैंने मैंने lecture में जफिस chapter का दिया था, 1.1 exercise का, तो मैंने ये standard form में लिखने के बाद, क्या कहा था, कि x square का coefficient है, वो उसे a कहते है, x का coefficient है, उसे b कहते है, plus 7, और जो constant है, उसे c कहते है, ये minus 2, ये standard form आपको याद रख रही, x square का coefficient a, यहाँ पर 1 था, x का coefficient b, x का coefficient plus 7, और यहाँ प्लस c था, 7 रख किया, 107, plus minus, b की जगपार हमें 7 रख किया, 7 का square, minus 4, a की जगपार हमें 1 प्लस रख किया, और c की जगपार, minus 2, और 2a, 2 as a days, और a जो आपको यहाँ प्लस c था, तो x equal to minus 7, plus minus, 7 का square, 49, minus minus, plus, 4 to the 8, over, 2 as a 2, x is equal to minus 7, plus minus, 49 के 8 रख किया, 57, over 2, तो 57 की अगर हम थक्परिजेशन करें, यह प्राइम्हाइम्हाइशन करें किंप्रीट स्क्रीट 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 नहीं बता, इसलिए इसलिए यह answer यह answer is as it is, solution set आपके पास आपके आगया कि, minus 7 plus minus, उठीक मीलिक मीलिक करने वायम हैं Next, अब हम करते हैं, third body, third, very important question ये, under root 3 x square, plus x is equal to 4 under root 3, under root 3, under root 3 x square, plus x is equal to 4 under root 3, इसको इसको इसर लिया है, under root 3 x square, plus x, standard form विलिक में किनी, और minus 4 under root 3 is equal to 0, ये quadratic equation standard form जाएंगे, तो अब, therefore, x square का coefficient a के लाता है, तो a कितना हो गया, under root 3, x का coefficient b के लाता है, यहां कर कुछ लिए खाते हैं, तो b कितना आ गया, 1, और c constant, ये पूरा constant है, sine minus का, minus 4 under root 3, अब वार्णाट एक फार्णार लिखते हैं, x is equal to minus b plus minus under root b square minus 4 a c forward 2 a, तो x is equal to, यहां minus 1 plus minus 1, square minus 4 a की तेका, under root 3 c की तेका, minus 4 under root 3, और ये और under root आगे, over 2 into under root 3, a की तेका under root 3 तेका, जब देके, b की तेका, 1, इसके साथ sine minus के था, plus minus, b का square, 1 का square, minus 4 as it is, multiply a की तेका, under root 3, c की तेका, minus 4 under root 3, ये c की तेका, ये तेनों multiply होगे हैं, और over 2 a, do as it is, a की तेका, under root 3 तो x is equal to minus 1, plus minus under root, 1 का square, 1 रागे, minus minus plus, आपके, under root 3, under root 3, under root 9 होजे का मैं ते 9 का क्या होगे, ये दोनों में का, 3 बार के, 4 4 ता, 16, 16 को 3 से multiply का दिया, तो 40 एक डागे, इज़र देके की, मैं यहां रांपर का रहा होगे, ये कौन मुनाया आथा, इस ही का रहा होगा, रांपर, under root 3, जब under root 3 से multiply होगा, तो ये 3 बांचे का, और यहां पर क्या था, 4 इंटो 4 क्या मैं बांगे, 16, तो 4 इंटो 4, 16, ये दोनों आपसे multiply होगे, 48 होगे, 16, 3 तो 40, और minus minus plus, बांगे, over, 2 under root 3, minus 1 plus minus, ये मैं बांगे, 49, over 6, 2, sorry, 2 under root 3, तो, x is equal to minus 1 plus minus, ये बांगे, 40 आइ का रूट ही या, तो क्या रेका, 7 over 2 under root 3, अब एक पर क्रास, एक पर minus, minus 1 plus 7 over 2 under root 3, और तूजरा फोगे, x is equal to minus 1 minus 7 over 2 under root 3, तो x is equal to, 7 में से बांगे, 6, 6 over 2 under root 3, ये इसको simplify करते है, 2 ones are, 2 three is 3 over under root 3, तो, अब ये रेके, अब आगे, 3 हैं, तो मैंने कहा रिख है, मैं में अडरूट 3 into under root 3, 3, तो इस ये को मैं अडरूट थी 2, इस ये को मैंने कहा रिखती है, अडरूट 3 into under root 3 इस त्री को मैं रिखती है, X is equal to minus 8 over 2 under root 3, 2 1s are 2 4s are, X is equal to minus 4 over under root 3 So solution set आपके पास आप गया, इस क्वेस्टिन था Under root 3 or minus 4 over under root 3, यह आपका आंटरा एक क्वेस्टिन हम यह करते है, 5, 5 क्याते हैंगी, 6X square minus 3 minus 7X is equal to 0 Arraignment change करते हैं, standard form के लिए 6X square minus 7X minus 3 is equal to 0 इसको पहले लिखते हैंगी, इसको पार में sign change ही करने हैंगी इसी तरफ arrangement change हो रहा है इसको इसे लिए आपके लिए तो A is equal to 6 हो गया, B is equal to minus 7 and C is equal to minus 3 Quadratus formula लिखेंगे, X is equal to minus B plus minus and the root B square minus 4AC over 2A अच्छा एक बात यहां पर बताना यह जाओंगा, अगर variable यहां पर X हा रहा है यहां X आएगा, अगर यहां Y square और Y होता तो यहांगा Y लिखता अगर यहां Z square और Z होता तो यहांगा Z लिखता अगर यहां T square और यह T होता तो यहां मठी लिखता जो variable होगा वो इतना लिखता है बच्चे वेश्की करते है, variable question में कुछ और यूज़ रहाता है और X ही लिखते जाते है तो यहां रखेंगे नाच्चे, वो question में variable होगा वो इतना आएगा यहां Y होगा, यहां Y हाज़ेगा, Z हैतो Z हाज़ेगा, T हैतो T हाज़ेगा जो variable होगा वो यहां रखेंगा So X is equal to minus B, B की लिखते हैं रखेंगे रखेंगे 7, plus minus, minus into minus 7 B की लिखते हैं रखेंगे 7, is the square, minus 4 into A की लिखते हैं 6 Or C की लिखते हैं, minus 3, whole divided by 2 into A की लिखते हैं So X is equal to minus minus plus 7, plus minus, minus 2 power 1 plus or 8 of 49, minus minus plus or 72 या की लिखते हैं, 6 is the 80, 84 is the 72, 72 लिखते हैं, over 12 लिखते हैं So X is equal to 7, plus minus, यह 1.21 बाइगे लिखते हैं Under root, over 12 X is equal to 7, plus minus 1.21 का square root करते हैं, तो 11 आजेगा, over 12 अब A पर पास और A पर पास, X is equal to 7, plus 11, over 12 X is equal to 7, minus 11, over 12 11 में 7 अगे लिखते हैं, 18, over 12 यह 6 के टेबल के दोने चे लिखते हैं, 6 3s आ, 6 2s आ, तो यह 3 by 2 लिखते हैं X value 3 by 2 लिखते हैं 11 में 7 अगे लिखते हैं, minus 4, over 12 11 बड़ा था, sin minus नागे, इसका sin plus है इसमें इसको नहीं कार लिखते हैं, minus 4 अगे लिखते हैं Solution set आपके पास आपके लिखते हैं 3 by 2, minus 1 by 3 यह आपके लिखते हैं 7th part, 7th 3 over x minus 6, minus 4 over x minus y is equal to 1 पहले अपके देखें, fractions की form में हैं सबसे पहला काम, quadratic equation standard form में हम लिखेंगे तो यहाँ पर, LCM यहाँ आरेगा, x minus 6, x minus 5 over 1 तो यहाँ पर लिखेंगे, multiply लिखेंगे 6 multiply x minus 6 x minus 5 minus 4 over x minus 5 into x minus 6 into x minus 5 is equal to 1 के सा 1 into x minus 6 into x minus 5 ये x minus 6 ये से इसे दिवाइड होजेगा 4 into x minus 6 is equal to यहाँ पर x minus 6 into x minus 5 इसको अंतर multiply कर दिया 3x minus 15 minus 4x plus minus minus 4x minus minus plus 6 424 अब multiply करेंगे परे x को इस bracket से multiply कर दिया फिर minus 6 को इस bracket से multiply करेंगे इस तरह आपने पहले lecture में किया था तो इज़र लेके 3x minus 4x minus 4x मेंस 4x मेंस 3x निकाल देगे minus x आगे 24 मेंस 15 निकाल दिया plus 9 ये बड़ा था इसका साइन आजिएगा plus opposite sign है तो 24 मेंस 15 निकाल देगे 4 मेंस 3 निकाल देगे ये बड़ा था तो minus आगे अब ये अदर multiply होगे x square minus 5x minus 6x minus 5 plus 6,5 to 30 तो minus x plus 9 x square minus 11x plus 30 ये दोनों add होगे, sign same है 11x होगे आप अब बड़े पसाथ जाए अब standard form की देगे minus x plus 9 minus x square plus 11x निकाल देगे minus होगे, minus 10 निकाल देगे plus plus 30 जाए तो minus 30 निकाल देगे, तो ये आगे minus x square निकाल दिया 11 में से 1 निकाल दिया तो 10x अब ये 30 में से 9th काल दिया तो 21 तो इसमें से ये काल देगे minus 21 निकाल देगे अब जब standard form भी करेंगे, तो क्या होगा, x square का coefficient पंडेगो नाची जो minus से बड़े लाइगा अब क्या बढ़ेगा ये बढ़ेगे, ये minus और प्लस होगी, plus और प्लस होगी क्या बढ़ेगी minus और minus और प्लस होगी क्या बढ़ेगी plus तो दिया दिया बढ़ेगी पुरता ये अग्याना बाद A आपके पास आगिया 1 इसका coefficient, टेका coefficient 1 ये standard form आग होगी equation की, quadratic equation standard पास यह a बन हो गया, b एक्षक पोफिशेंट है, minus 10 और c आपके पास पुर्णिवान आगे, अब आपके quadratic formula रगालें, तो x is equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac over 2a, तो x is equal to minus into minus 10, plus minus, minus 10 plus square minus 4a की जागा 1 और c की जागा 21, over 2 into a की जागा 1, तो x is equal to 10 plus minus, minus के पावर इसे, plus होजेगा 100, minus 21 को 4 से multiply जागा 84, यहां मैं कर रहा हूं, यहां मैं कर रहा हूं, यहां मैं इसके बार, x is equal to 10 plus minus, यह बंगे हैं के आपके बार, 100 ने से 84 मिकाल दिया, तो केपना बंगे हैं के आपके पास, यहां मैं कर दो, x is equal to 10 plus minus 16, यह 4 divided by 2, यहां मैं इसके पास, यहां मैं इसके पास, यहां मैं इसके पास, 10 with 4 ने आपके आपके, यह बंगे है, plus 6 over 2, 2 1 0, 2 3 0, to x की value 3 जाएं धिया, तो उमीद है आपको ये लेक्टर जो है वो समझ आ गया होगा तो नेक्स्ट जो पस्टिन रहे यह वो त्री वेर्य इंपॉर्टन और भी मख्तुत करा हूँगा और इसका रैक्सर 2 और खम करेंगे तो इसको जो है आगे फिर पूरी एक्स्राइज कंप्रीट होगी तीर क्वेस्टन जो लास है बख्तु फिर रहोगा तो इंशाला नेक्स लेक्ट्चर में बगई हो बस्तिंद करेंगे और उपर वारे करेंगे जितने रहे कि ये सैंट तक जो मैंने प्राए हैं इंड जितने पार्ट वान उसे लेकर सैंट तक रहे हैं वो आख खुश रहें तो क्या कैसे हैं आप इंशाला आप उमीद है केबाब कर लोगे असको अदा आफिस